हेलो फेंट्स वेलकूम टो माई चैनल तो फ्रेंट्स आज आप देख सकते हो कि मैंने अपना फेस जो है पूरा कवर किया हुआ वह इसलिए किया हुआ है कि आज मैं आप लोगों के साथ ही बहुत यूनीक सा वीडियो शेयर करने जा रही हूं कि लोगडाउन बेशक खुल ग हो बेशक लाइट है लेकिन फिर भी बनवाने तो पड़ते हैं एक शेप होने से ही पेस का जो है बहुत अच्छा एक लुक का जाता है तो चलिए मैं आपको बताती हूं इसको घर पे हम लोग कैसे बना सकते हैं तो सबसे पहले चाहिए हमें पॉडर तो आपके पास जो भी बस ऐसे आपने लगा लेना तो अभी शुरू करते हैं थ्रेडिंग बरादा तो मैं आपको यह दिखा रहे जाए यूंकि यह है आइब्रो पैंसल तो जब हम लोगोंने थ्रेडिंग करनी है गर पे अपने पुद की तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग लगाएंगे निश तो सबसे पहले तो हम लोग निशान लगाएंगे यहां बिल्कुल ऐसे सिद्धी आइग्रो पैंसिल करके मैं पास से लिखाते हूं ऐसे और उसको इस बाद पैंसिल को ऐसे करके हम लोग निशान लगाएंगे यह जूच में ट्रूश्य को अश्य क्या अधि यहां तक निशान लंगाएंगे जी आप देख सकती हो कि निशान लगाएं तो भी शक्रीट हो लेकिन थ्रेडिंग बनाने से ना थोड़ा एक शेप देने अइसे फेस आपका अचछा लगता हैं तो इसको में बताने जा रही हूं यह बलेट के साथ तो मैं आपके साथ शेयर करती हूं कि फेस मैंने इसलिए कवर किया तांकि मेरा जो ध्यान रहना है वह सिर्फ आईब्रोव पैर है तो चीज मैंने बलेट ले लिये तो आपको मैं दिखा रही हूँ ऐसे नीचे आंग से पकड़ लेना आपने और ऐसे देरे देरे फिर निकाने यह देखिए आप चाहें तो बलेड को हाफ कट भी करकर सकते हैं तो नीचे की जो थ्रेडिंग गया इसकी आईब्रो की वो मैं ऐसे बनाऊंगी बस आपने थोड़ा इसको टाइट करके फखलना है मैं फ्रेंट कैमरे से बना रही हूं तो आप देखिजिए कि फ्रेडिंग घर पे करना कोई मुश्किल काम नहीं है बस केरफुली आप बना लें देखिए कितने अच्छे से मैंने शेप दे ली ऐसी जैसे आपको शेप चाहिए आप आप फर्क देख सकते हो इधर और इधर में यह थ्रेडिंग मेरी बन गई है बिल्कुल सई शेप है जैसी मैं चाहती हूं तो फ्रेंड्स यह देखिए थ्रेडिंग बन गई है अगर पर कितने आसानी से तो अभी रिस्क नहीं ले सकते हम लोग लोग डॉन में पालर जाने का तो आप घर पर ही बनाई है बहुत इसी है बनाना तो कोई समें मुश्किल नहीं है कोई डरने वाली बात नहीं है कि देख सकते हो आप कितने अच्छे से बना लिए अन्य थाड़िंग